आप सभी का स्वागत है प्लाज्मा न्यूज पर। मैं आपके साथ रिजवान खान। प्लाज्मा न्यूज की टीम आज the hind guru academy में आई हुई है। मेडिकल का बड़ा नाम एंट्रेंस एग्जाम के लिए और hind guru टीम की हमारे साथ दो फैकल्टी है। डॉक्टर तनवीर साहब हैं बायोलॉजी का बड़ा नाम, और ज़मीर साहब हैं जो फिजिक्स का बड़ा नाम। हम बातचीत करेंगे। लगातार पेरेंट्स इस चिंता में रहते हैं कि बच्चे जो किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हैं उसकी फैकल्टी कैसा काम करती है, क्या एक्सपीरियंस है। तो मैंने सोचा कि हम इन टीचरों से बातचीत कर सके और आपको हकीकत बता सके कि क्या है यहाँ की हकीकत hind guru को खासकर लेके। डॉक्टर तनवीर साहब का 35 साल का एक्सपीरियंस है। मेरी बातचीत हो रही थी ऑफ the camera, मगर कहाँ से आते हैं, क्या बैकग्राउंड रहा है, किस तरह से वो काम कर रहे हैं इस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़कर। डॉक्टर तनवीर साहब, मैं चाहता हूं कि आप अपने बारे में हमारे व्यूवर्स को जरूर बताएं, खासकर पेरेंट्स को।
जी। जी, मेरा नाम अहमद तनवीर है और मैं मुजफ्फ़रपुर बिहार से मेरा ताल्लुक़ है। वहीं मेरी तालीम हुई, वहीं मैंने सब कुछ यूनिवर्सिटी में पढ़ा और उसके बाद वहाँ कॉलेज में भी रहा और 10 बरसों तक तकरीबन मैंने वहाँ अपना नॉर्थ बिहार coaching center चलाया, फिर पटने में भी मैंने पढ़ाया। इसके बाद बेहतर के लिए, बेहतरी के लिए मैं दिल्ली चला आया। दिल्ली में तकरीबन पिछले 20 बरसों से मैं नारायणा कोचिंग इंस्टीट्यूट और पिछले 15 साल से तो आकाश में मैं रहा हूँ और आकाश का एक फैकल्टी के हैसियत से मैंने बच्चों को ट्रेनिंग दी है, उन्हें पढ़ाया है और इस तरह से बेहतर से बेहतर तरीक़े से हमारे बच्चे भी कई जगह डॉक्टर्स आज पूरे हिंदुस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों पर हैं, हर जगह पर हैं जो कौम की और मुल्क की खिदमत कर रहे हैं। तो मुझे इस बात का फ़ख्र भी है कि मैंने तालीम के दुनिया में इस तरह से कोशिश की है अपने तौर पर कि जिससे भी मुझसे फ़ायदा हो सके मैं कर सकूं और उसके नताइज भी सामने नज़र आ रहे हैं।
आ, बिल्कुल, ज़मीर साहब से बातचीत करेंगे। अब आप हमारे जो व्यूवर्स हैं, पेरेंट्स हैं, आप अपने बारे में बताइए सर।
जी, मेरा नाम ज़मीर अहमद है और आ, मेरा ताल्लुक़ यूपी से है। आ, मैंने अपनी एजुकेशन पंतनगर यूनिवर्सिटी से की। मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ और 98 पास आउट हूँ और लगातार तब से मैं इसी फील्ड में ही हूँ। मैंने काफ़ी सारा वक्त नारायणा हैदराबाद में गुजारा, करीब मैं वहाँ सात साल रहा। उसके बाद फिर मैं दिल्ली आ गया और दिल्ली में यहाँ पर विद्या मंदिर क्लासेस से जुड़ा रहा और अब दो साल से hind guru के साथ भी हूँ। तो और बहुत सारे स्टूडेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में भी हैं एडमिशन और मेडिकल कॉलेज से भी पास आउट हो चुके हैं and they are doing very good.
मैं hind guru लगातार घूम रहा, बच्चों से बातचीत कर रहा, फैकल्टी की बहुत ज़्यादा तारीफ है, क्योंकि मैंने आपसे फैकल्टी को इसलिए मिलवाया ताकि आप आसानी से सब चीज़ों को समझ सके। आप देखिए, दोनों जो फैकल्टी है बहुत एक्सपीरियंस है, तो कहीं ना कहीं आपके बच्चों को इसका सीधा फ़ायदा होगा। मेरा आखिरी सवाल दोनों टीचर से होगा ताकि आप इन चीज़ों को समझ सकें। मेरा सर इंपॉर्टेंट सवाल है आपसे, एज ए पेरेंट्स के तौर पे मैं आपके रिप्रेजेंट कर रहा हूँ सवाल को, कि आपके hind guru academy में ही बच्चे क्यों आए? क्या आप डिफरेंट है दूसरों से?
हाँ नहीं, ये बहुत सही सवाल आपने किया कि बच्चे हमारे यहाँ क्यों आए।
सवाल यह है कि हमने इस बात की कोशिश की, जब मैं यहाँ आया तो जो इस नूर नवाज़ साहब हैं, इन्होंने मुझे ये ज़िम्मेदारी दी कि साहब आप डायरेक्टर, एकेडमिक डायरेक्टर की हैसियत से इसको देखिए किस तरह से हम लोग इसे कर सकते हैं। मैंने ये देखा कि हमारे इलाके के बच्चे, यहाँ के जो बच्चे हैं वो दूसरी जगह जाते हैं और वो फैसिलिटी नहीं मिल पाती, इसलिए कि मैं बहुत बड़े इंस्टीट्यूट्स में रह चुका हूँ और मैंने देखा है कि हम क्या उससे अलग कर सकते हैं यहाँ। तो दूसरी जगहों पर पढ़ाई होती है, बच्चे ज़्यादा होते हैं, भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो वन टू वन इंटरेक्शन जो बच्चों के साथ हो सकता है वो नहीं होता। वो बच्चे कहाँ लैक कर रहे हैं, कहाँ उनकी कमी है, क्या हम उनके लिए बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। तो ये हमने इस बात की यहाँ कोशिश की कि लाइब्रेरी भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं बच्चों को कि वो दिन भर आते हैं, क्लास करते हैं, क्लास करने के बाद यहाँ बैठे रहते हैं। हमारे यहाँ टीचर्स अवेलेबल रहते हैं, जहाँ उनको डाउट की ज़रूरत होती है वो डाउट आकर क्लियर करते हैं। यही वजह है कि आप देखिए कि पिछले साल हमने स्टार्ट किया इसे और बहुत ही कम बच्चे थे हमारे पास, पचास बावन बच्चे आए, पैंडमिक भी था, आप तो सब लोग जानते हैं, उसके बावजूद ऑनलाइन भी क्लासेस हमने किए, जो मौका मिला थोड़ा हम ऑफलाइन भी किया। तो वो रिज़ल्ट हमारा आप देखें कि लगभग दस बच्चे ऐसे हैं जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में हमारे उस फिफ्टी में गए। तो आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं, रेशियो लगा सकते हैं दूसरों से कि दूसरी जगह कितने बच्चे पढ़ते हैं और क्या जाते हैं, और हमने इस तरह से किया। तो वन टू वन इंटरेक्शन करते हैं हम। हमने टेस्ट सीरीज़ जो पीछे साल की है, उस टेस्ट सीरीज़ से हमारे बच्चे लगभग बायो में तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, और बच्चों ने भी अपने बातों में ये कही कि 95 परसेंट क्वेश्चन हमारे वो टेस्ट सीरीज़ से आए हैं। और फिर पढ़ाई है, हम बच्चों को ये देखते हैं, हमारे यहाँ रेगुलर टेस्ट होते हैं और वो टेस्ट सिर्फ टेस्ट हम नहीं लेते बल्कि उनके साथ डिस्कशंस होते हैं, किस बच्चे ने कौन सा क्वेश्चन क्यों गलत किया, उसे कैसे करना चाहिए था। तो ये सारी ट्रेनिंग हम बच्चों को देते हैं। मैं समझता हूँ कि इतनी मेहनत दूसरी जगह दूसरे इंस्टीट्यूट में नहीं होती। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ इस बात के लिए कि हमारे यहाँ जो पढ़ाई है वो किसी भी दूसरे ब्रांडेड इंस्टीट्यूट में जो बच्चे जाते हैं उनसे हम बेहतर मेहनत कर करके पढ़ाते हैं और इसके नताइज भी आ रहे हैं। मैं समझ रहा हूँ कि रिज़ल्ट भी पिछले साल है और इस बार भी इंशाअल्लाह हम बहुत अच्छे रिज़ल्ट देने जा रहे हैं, जो कि एग्जामिनेशंस नीट के होने जा रहे हैं और जेई के होने जा रहे हैं।
आ, बिल्कुल, लगातार बच्चे से मेरी बातचीत हो रही थी बायोलॉजी को लेकर, फिजिक्स को लेकर, सारे सब्जेक्ट को लेकर बड़े खुश नजर आए। आ, मैं भी चाहूँगा जो सवाल सर से किया है, आप यहाँ पर हैं वो ज़रूर, क्योंकि पेरेंट्स हमें देखते हैं, तो क्यों वो बच्चे यहाँ पर हैं?
जी जी जी।
आप
देखिए, जैसे मेरे पास ज़िम्मेदारी फ़िज़िक्स की रहती है और मैं देखता हूँ ये इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम हो या मेडिकल का हो, दोनों में ही फ़िज़िक्स का बड़ा अहम रोल रहता है, ख़ास करके नीट के एग्ज़ामिनेशन में। और जैसे मैंने बताया या सर ने बताया कि हमारे यहाँ पे डिफरेंट क्या है, तो हमारा जो यहाँ का जो मेथड है, जो मेथडोलॉजी है, वो सिर्फ एक टीचिंग तक नहीं है, वो एक इंटरेक्टिव सेशन रहता है। और ये आप बच्चों से भी फीडबैक ले सकते हैं कि वहाँ पे बच्चों को जो एक फ़ीलिंग आती है कि वो अपनी बात खुल के कह सकें, और अगर वो क्लास में नहीं कह पाते हैं तो वो हमसे वन टू वन भी कह सकते हैं, क्योंकि हमारी यहाँ पे अवेलेबिलिटी हर वक्त रहती है। और बच्चों को जो एक फ़ीलिंग मिलती है वो काफ़ी अलग है दूसरी जगहों से, क्योंकि हमने लगातार बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में काम किया है और वहाँ के मुकाबले अगर यहाँ देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें उनसे अलग करती हैं।
आ, बिल्कुल, लगातार एक चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है गर्ल्स के लिए, स्पेशली इस कैंपस के अंदर देखा कि एक ही अम्ब्रेला के, के अंदर सब कुछ आपको बच्चों को मिल रहा है। आपको लाइब्रेरीज मिल रही है, जो एकेडमिक है वो भी इसी कैंपस में है, हॉस्टल भी इसी कैंपस में, ये बहुत कम जगह पर देखा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने आपको बताई है। हमारी कोशिश है कि लगातार पेरेंट्स को हम गाइड कर सके मेडिकल और इंजीनियरिंग की coaching को लेकर। लगातार प्लाज्मा न्यूज़ को आप इसी तरह से प्यार देते रहिए। Thank you for watching Plasma News.